दोस्तों, Prelims 2024 बिल्कुल नजदीक है, हमारे पास में पांच से छह दिन का टाइम बचा है। बट सवाल ये आता है कि इस टाइम पर किन चीजों पर फोकस करना जरूरी है जिससे कि हम मिस्टेक्स को भी अवॉइड करें और हमारे मार्क्स को मैक्सिमाइज कर सकें। इसी बात को ध्यान रख करके ये आपके लिए एक शॉर्ट या फिर कहो आठ से दस मिनट का वीडियो बनाया गया है। इस वीडियो को लास्ट तक देखना जरूरी है, कारण कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमें पता है पर उनको हैंडल कैसे करें वो नहीं पता हमें। तो ऐसे में यहां पर हम जो डिस्कशन करने वाले हैं उन्हीं की पॉइंट्स को हम एनालाइज करेंगे जो नॉर्मली कहते हैं ना टॉपर्स ने भी अपने सजेशन में सजेस्ट किया है कि भाई ये मत करना। तो यहां पर वही क्वेश्चन है, what to do what not to do, ये जानना हमारे लिए जरूरी है इस टाइम पर जब एकदम कहते हैं ना कि क्रिटिकल टाइम चल रहा है बिल्कुल। ठीक है, तो चलिए देखो मुद्दा है कि what to do and what not to do. तो इसमें सबसे पहला पॉइंट आता है कि आपका माइंडसेट एकदम प्रॉपर होना चाहिए। सीधी बात, गर्मियों का टाइम है, हेल्दी रहना जरूरी है, हाइड्रेटेड रहना, और ध्यान रखना अगर रूम आपका एसी वाला है ना तो कोई जरूरी नहीं है कि सेंटर आपको एसी वाला मिले। तो सीधी बात मैं कहना चाहता हूं कि आप लोग अपने रूम का एसी बंद करके और फिर बाद में टेस्ट लगाओ। मॉक्स तो आपने लगाए होंगे, अब आपको क्या करना है, एग्जाम में जिस तरीके से आपका पेपर होता है ना वैसे आपको पेपर देना है। एक आइसोलेटेड आपका छोटे से रूम में आप कह सकते हो स्पेस क्रिएट कर लो, टेबल चेयर रखो और वहां पर आपको दो दो घंटे के लिए जीएस पेपर वन और सीसैट दोनों के लिए टेस्ट देना है। सिंपल सी बात है, साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह का आपका पहला पेपर होने वाला है और ढाई से साढ़े चार का आपका दूसरा सीसैट का पेपर है। तो उसी टाइमिंग पे आप एग्जाम देने के लिए बैठो। दूर घड़ी का टाइमर सेट करके रख दो, घड़ी की तरफ देखना नहीं है, नहीं तो आप उस घड़ी में ज्यादा दिमाग लगाओगे। बट वो टाइमर या अलार्म लगा के रख दो अपने फोन में, जिससे कि वो आपको क्लिक कर दे कि हाँ जी टाइम हो गया। अब अपने को क्या करना है, अपने माइंड को उस एग्जाम के माहौल के हिसाब से सेट करना है। एग्जैक्टली वैसे ही जैसे क्रिकेट से पहले क्रिकेट सेशंस होते हैं जिसमें एक प्रेशर को एनालाइज करने की कोशिश की जाती है। वो बात सही है कि एग्जाम का प्रेशर हमें एग्जाम में ही एक्सपीरियंस होगा, पर उसके पहले अगर हम थोड़ा बहुत हम उसको इवेल्युएट करके प्रेशर को थोड़ा डाउन अगर कर लेते हैं तो वो भी तो हमारी जीत ही है। बस वो पॉइंट है। तो सबसे पहले तो भैया हेल्दी रहना जरूरी है, गर्मी बहुत ज्यादा है, हाइड्रेटेड रहना, क्योंकि एग्जाम सेंटर कहीं पर भी आ सकता है, कितनी भी गर्मी वहां पर आपको मिल सकती है। फिफ्टी के लगभग तो पहुंच रहा है टेम्परेचर, राइट? अभी तो थोड़ा कम हुआ है, गनीमत है। चलिए फिर पॉजिटिव माइंडसेट हमें मेंटेन करके चलना है, नंबर वन। नंबर टू, पेपर जब आप देखोगे तो आपको हो सकता है वो टफ लगे या फिर हो सकता है आपको इजी लगे। तो ये मान के चलो कि ज्यादातर लोग अराउंड 99% इंडिविजुअल्स ऐसे होंगे जिनके लिए ये पेपर मोर और लेस इक्वल अप्रोच रखने वाला है। तो वहां पर हमें ना तो बिल्कुल फ्री होना है ना बिल्कुल प्रेशर में आना है, क्योंकि एग्जाम सेटर जब कभी भी क्वेश्चन पेपर सेट करता है ना, कोई भी आपका कोड हो ए बी सी डी, तो उसमें स्टार्टिंग के क्वेश्चन हमेशा चैलेंज क्रिएट करते हैं। कारण कि वो आपको तीन से चार या पांच क्वेश्चन ऐसे दे देगा जिसमें आपका दिमाग हो जाएगा बिल्कुल सूना।
और आपको लगेगा कि मैं तो कुछ ही नहीं करके आया, वहां पर हो गया मोरल डाउन तो हो गई गड़बड़। ये बिल्कुल भी नहीं होने देना है। अगर चार बॉल खाली चली गई ना तो रोहित शर्मा की तरह पांचवी बॉल पे खेल लेंगे, क्या टेंशन है। ये माइंडसेट बड़ा पॉजिटिव रखना जरूरी है, क्योंकि शुरू के क्वेश्चन हमेशा ही ऐसे मिलेंगे आपको, चांसेस है, हमेशा का मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं, अगेन वही नाइनटी नाइन परसेंट। फिर आ जाओ आप कि आपको अपना कॉन्फिडेंस एंड कामनेस को मेंटेन रखना है, हड़बड़ी बिल्कुल भी नहीं करनी। तो क्या किया जाए, वही पैटर्न जो मैंने बताया उसमें आपको मॉक्स लगाने हैं। ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चार दिन है, आपको एक तो रिवीजन पे ध्यान देना है, दूसरा इस तरीके से टेस्ट देना है एग्जैक्टली वैसे जैसे एग्जाम सेंटर पे जाके आप परफॉर्म करने वाले हो। समझ गए बात को? तो इसमें बिल्कुल भी गड़बड़ी हमें नहीं करनी है। इससे क्या होगा, एक प्रोसेस जब डेवलप हो जाएगा ना तीन चार दिन में, फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। कईयों की दोपहर में सोने की आदत है, जहां तक देखा जाए तो ये पिछले पंद्रह दिन से आपकी ये प्रैक्टिस होनी चाहिए, बट फिर भी अभी भी हमारे पास में चार से पांच दिन का टाइम है ये चीजें डेवलप करने के लिए, राइट। फिर आ जाओ, रिवीजन इज द की, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, क्योंकि ये तो आपको भी पता है कि नॉलेज के बिना तुक्के काम नहीं करेंगे, या फिर कहो तुक्के थोड़ा सा आप कह सकते हो गलत शब्द है, हम ये कह सकते हैं कि एक जो एक कहते हैं ना लॉजिकल रीजनिंग जो लगती है वो तभी लगती है जब हमें कुछ नॉलेज हो, है ना। जब हम एलिमिनेशन करना चाहते हैं, जब तीन स्टेटमेंट दे दिए, उन तीनों स्टेटमेंट्स में से हमें ये देखना है कि कौन सा गलत है कौन सा सही है, बट एटलीस्ट एक में तो हमारी अप्रोच होनी चाहिए ना। एक का नॉलेज काम करेगा दूसरे के लिए ट्रिक के तौर पे। ये एक इंपॉर्टेंट अप्रोच होती है कि आपने जब कभी भी ऑप्शंस देखे तो पहले ऑप्शंस को जल्दी से आपने नोटिस किया, उसमें आपको क्या आता है वो नोटिस कर लो, फिर क्वेश्चन से रिलेट करो कि हाँ जी इससे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा, नहीं हो रहा है इसका मतलब वो गलत होने के स्कोप दिख रहे हैं, राइट। तो ऐसे अपने को एक इवैल्यूएशन वाली अप्रोच डेवलप कर लेनी है। पेपर सॉल्विंग अप्रोच के लिए सीसेट और जीएस दोनों को इक्वल वेटेज देना स्टार्ट कर दो, क्योंकि सीसेट एक एलिमिनेटर का काम करता है और इसका सॉल्व करने का, इसको अप्रोच करने का एक सिंपल सा वे, वे आउट मैं आपको बताता हूं। देखो सीसैट में आपकी कॉम्प्रिहेंशन, रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स, इनका मोर और लेस इन्हीं का कॉम्बो आता है। अब क्या करना है, हो सकता है आपको तीनों में अच्छी कमांड है, चलो बढ़िया है, फिर तो कोई ज्यादा कोई टेंशन वाली चीज है ही नहीं, अपने हिसाब से लगो क्वेश्चन, 35-40 क्वेश्चंस तक अप्रोच कर लोगे, क्वालिफाई करने का स्कोप बन जाता है। बट सी आपको जीएस पढ़ते पढ़ते मैथमेटिक्स से लगने लग गया डर, या फिर आप दूर हो गए, तो यार रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन तो आपका अच्छा होगा ही ना, आपने न्यूज़पेपर भी अच्छे से पढ़े होंगे, तो इसका क्या किया जाए। अब इसमें सिंपल सा फंडा ये है कि कॉम्प्रिहेंशन को रीजनिंग को कॉम्बिनेशन में लो, राइट। तीन क्वेश्चन कॉम्प्रिहेंशन के ले लो, फिर तीन क्वेश्चन रीजनिंग के ले लो, फिर तीन क्वेश्चन कॉम्प्रिहेंशन के, फिर तीन क्वेश्चन रीजनिंग के। इससे क्या होगा, दिमाग सूना नहीं पड़ेगा। आपको पता है ना न्यूज़पेपर में अगर तीन आर्टिकल पढ़ लेते हैं तो दिमाग कैसे एकदम यूं हो जाता है कि यार बहुत पढ़ लिया। तो यहां पर अगर रीजनिंग बीच में आ जाएगी ना तो वो अचार का काम कर देगी, एक कहता ना थोड़ी सी खटास आ जाएगी खाने में, मजा आएगा फिर पेपर को सॉल्व करने में। तो ये आपको सीसैट की अप्रोच डेवलप कर लेनी है। अगेन वो ही बात की बैठो बेटा उसी तरीके से तैयारी करो जैसे कि एग्जाम में जाकर के आप फाइट करने वाले हो, राइट। चलिए फिर नेक्स्ट, आपको सिली मिस्टेक्स अवॉइड करनी है। डेफिनेटली मैं ये अज्यूम कर सकता हूं कि आपको पता पड़ गया कि मैं किन जगहों पर मिस्टेक करता हूं। अगर ये अभी भी नहीं हो पा रहा है तो ये चार दिन का जो आपका प्रैक्टिस मैंने बताया है ना, इन चार दिनों में हमें ये देखना है कि हम नॉर्थ साउथ में तो कंफ्यूज नहीं हो रहे, असेंडिंग डिसेंडिंग में तो कंफ्यूज नहीं हो रहे, राइट। और भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, एक्सट्रीम वर्ड्स हैं कहीं पे, राइट। ऑल, सम, सम अगर आ गया तो आपको मॉडरेट रहना यार, सम तो हो ही सकता है, है ना। उसमें कई बार एक इंटेलिजेंट रीजनिंग भी आप लगाओगे तो वो हेल्प कर जाती है। तो ये चीजें क्या होती है कि जब एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते हैं तो बहुत लोगों का ये कहना होता है यार ये तो मेरे को आता था, ये तो यहाँ पे इस वर्ड को मैंने ध्यान नहीं दिया। तो सिंपल सी बात है, क्वेश्चन को पढ़ते टाइम पे अंडरलाइन कर लो, या जो एकदम बोल्ड लेटर्स हैं, कीवर्ड करेक्ट इनकरेक्ट वाले जो चीजें लिखी रहती है उनको बिल्कुल हाईलाइट कर लो सर्कल से, ठीक है। वो गोल चक्कर आपकी हेल्प कर देगा कि हाँ मुझे इस पर ज्यादा ध्यान देना है। नो डाउट कीवर्ड्स को एक एक को सबको पॉइंट आउट कर लेना है, फिर अपनी अप्रोच आगे बढ़ा लेनी है। अगेन नॉलेज जो है उसको कॉम्प्लीमेंट करेंगी आपकी ट्रिक्स जो भी आपने अभी तक डेवलप की है, मॉक्स आपने लगाए होंगे, पीवाईक्यूज आपने देखे होंगे, ये मैं मान के चल रहा हूं क्योंकि पीवाईक्यूज का तो हमेशा ही वेटेज रहता है। कारण क्या है, तो UPSC क्या चाहती है वो पीवाईक्यू से पता पड़ता है। दूसरा, पीवाईक्यू से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे एक क्वेश्चन उसके चार ऑप्शन, तो ऑप्शन से क्वेश्चन बना करके दे रही है UPSC, तो वो चीज हमारे पास में होनी चाहिए, वो की हम बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते, ठीक है। नॉलेज को अगर कॉम्प्लीमेंट कराओगे ना तुम ट्रिक्स से तो काम बन जाएगा, पर कंप्लीटली ट्रिक्स पर रिलाई करोगे मामला बिगड़ सकता है, ये ध्यान रखना। चलो फिर माइंडसेट की बात हो, एक पॉइंट और कि माइंड जो है वो हो सकता है इस टाइम पर आपको डरा रहा हो, डाउट्स बहुत हैं, पर आगे बढ़ो, हमें बिल्कुल भी नहीं रुकना है, हमें आगे बढ़ते चलना है, ठीक है जी। पॉइंट क्या है कि सीधी बात है, एग्जाम देनी है, एग्जाम के हिसाब से हमारी तैयारी है। बस यहां पर यह वाली बात है कि आपके पास में अटेम्प्ट्स कितने हैं, राइट, आपकी तैयारी का अप्रोच कितना है, अकॉर्डिंगली आपको डिसाइड करना है। उससे रिलेटेड आपको बाकी फैकल्टीज भी हमारी तरफ से अच्छे से अच्छे तरीके से आपको गाइड करने वाली है। तो ऐसे में आपको ये डिसाइड करना भी अपने आप में ट्रिकी लग रहा होगा कि यार मुझे ये अटेम्प्ट देना है या नहीं देना, राइट। तो पॉइंट यहां पर यह आ रहा है कि कैसे भी करके हमें ये तो क्लियर माइंडसेट रखना है कि देना है कि नहीं देना, देना है तो पूरी ये आपको स्ट्रेटेजी अप्लाई कर देनी है, ठीक है जी। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि दो घंटे के अंदर सौ क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। तो इसका एक तरीका है भाई, सिंपल सी बात है, एक तो फौरी तौर पे फर्स्ट राउंड कि हाँ भाई देख लिए क्वेश्चंस कहां पर क्या है, एक बार देखते ही क्वेश्चन आ रहे हैं लगा दो, राइट। दूसरा राउंड आपका हो जाएगा जहां पर आप थोड़ा सोचने पे हो इस तरीके से, तो दो से तीन राउंड्स पे आप जा सकते हो, कम से कम दो राउंड तो क्वेश्चन के पेपर के लगने चाहिए। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि कैसे ये आने वाले चार से पांच दिन या पिछले दिनों में आपने जो मॉक्स लगाए उसमें क्या अप्रोच आपने अपनी डेवलप की है। आपको अपनी स्ट्रेंथ का तो पता पड़ ही गया होगा ना कि किस अप्रोच के साथ काम किया तो मैंने मैक्सिमम मार्क्स गेन किए। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं बता दूं कि हमें ये जो टेस्ट देने हैं घर बैठ करके, भाई लोगों, आप लोगों को ओएमआर शीट पे देना है, ओएमआर पे ही वहां पर आंसर वहां पे आपको फिल करना है, वहां पर एबीसी लिखने का मौका नहीं मिलेगा। तो ओएमआर की प्रैक्टिस भी साथ ही हो जाएगी और ओएमआर में क्या अप्रोच रखनी है वो भी मैं यहां पे बताऊंगा आपको, राइट। मॉक्स और पीवाईक्यूज, ये तो देखो मेन कहते हैं ना कि हमारी सबसे स्ट्रॉन्ग पिलर्स में से एक है, इनको तो हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे। अब आ जाओ क्वेश्चन पेपर की अप्रोच की बात करें। देखो जी, सारे क्वेश्चन सबको आए गारंटी नहीं है, और ये गारंटी है कि 8 से 10 क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिसमें शायद 1% लोग अप्रोच कर पा रहे हैं, बाकी लोग नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में हम अपने आप को 99 वाले पार्ट में रख लेते हैं, अच्छा रहेगा। तो अब क्या किया जाए, देखो वो क्वेश्चंस जो आपको 100% कॉन्फिडेंस वाले हैं वो आपको मिलेंगे 50 से 55। अगर आपने एक डिसेंट मैनर में पढ़ाई की है, आपकी अप्रोच अपने बेसिक्स पे अच्छी है, फाउंडेशन आपका जो फंडामेंटल है वो स्ट्रांग है, करंट अफेयर आपने अच्छे से रिवाइज किया है, तो मान के चलो 50 से 55 क्वेश्चन तो बिल्कुल हलवा लगेंगे आपको। फिर उसके बाद में ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया, आपको लगेगा कि मेरा एकदम परफेक्ट है, स्टिल there is chance कि हाँ भाई 7 से 10, 8 से 10 क्वेश्चन माइनस में जा सकते हैं। मैं नहीं कह रहा जाएंगे, जा सकते हैं, क्योंकि इतना सारा पढ़कर के टिक लगाना, गोला भरना, एरर हो सकती है, राइट। तो ऐसे में 7 से 10 क्वेश्चन अगर चले जाए, फिर आप देख पा रहे हो कि हमारे पास में कुछ माइनस मार्किंग हो रही है, फिर आप आओ उन क्वेश्चंस पर जहां पर आपको दो ऑप्शंस में कंफ्यूजन है। इसका मतलब उन क्वेश्चंस पे आ जाओ जहां पर आप 50% कॉन्फिडेंट हो और उनमें से आपको 20 से 25 क्वेश्चन लगा देने हैं। अगर ये कॉम्बिनेशन आपका सेट हो गया, 20 से 25 इस वाले में अप्रोच कर दिया और 100% वालों में 50 के ऊपर आपने अप्रोच कर दिया, तो आप मोटा मोटा 80 के लगभग क्वेश्चंस को, को एक तरीके से मार्क कर चुके होंगे। अगर ये हो गया रुक जाइए, राइट। अगर आपको लगे कि अभी भी मैं अप्रोच नहीं कर पा रहा हूं, मैं 80 तक नहीं पहुंच पा रहा हूं, ये कोई एकदम थंब रूल नहीं है कि 80 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने है, वो डिपेंड करता है, बट स्टिल हमें जो अप्रोच अपनानी है इसमें ये रेशियो डाउन भी जा सकता है, ठीक है, 50 55 की जगह 45 50 भी जा सकता है, ये थोड़ा बढ़ भी सकता है, 20 25 से 25 30 भी जा सकता है, 5 का ऊपर नीचे प्लस माइनस टॉलरेंस लेके चलना, राइट। अब आपके पास में ऐसे क्वेश्चंस होंगे जहां पर तीन ऑप्शंस में आप उलझ रहे हो, तो बेटा जी सीधी बात है, इनमें से भी अगर अटेम्प्ट करने की जरूरत पड़े तो इतने तक पहुंचने के लिए जो शॉर्ट पड़ रहा है ना उसको आप वहां पर कवर अप कर लो नंबर्स में, क्वेश्चन नंबर्स में, ठीक है। इतना करने के बाद में स्कोप बन जाता है कि कैसे भी करके हमारी अप्रोच जो है वो मोर और लेस Prelims क्वालिफाई करने वाली डेवलप हो रही है। ये सारा मैं खेल बता रहा हूं आपका प्रैक्टिस का, क्योंकि प्रैक्टिस के टाइम पे ही कोचिंग काम करेगी। याद है ना चक दे इंडिया में किस तरीके से शाहरुख खान ने बोला था, बोले ये तुम्हारा है लास्ट फाइनल मैच में, ये टाइम तुम्हारा, मैंने बहुत सिखा दिया, अब तुम लोग अप्लाई करो अपने अकॉर्डिंग। वही चीज यहां पर आपको समझ लेनी है, राइट। चलो जी फिर नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट आपको फोकस अपनी स्ट्रेंथ पे करना है अगेन, ठीक है। सब्जेक्ट जो है उनमें जो आपकी स्ट्रेंथ है, जैसे नॉर्मली अगर टॉपर्स की बात करें या फिर हम जनरल बात करें, polity, economy, geography, modern history, इनके क्वेश्चंस में आपको ये एक्यूरेसी लेकर के आनी बन जाती है। हो सकता है कि आपकी स्ट्रेंथ के अंदर साइंस एंड टेक ऐड हो जाए या कुछ और एक्स वाई जेड ऐड हो जाए, राइट। बट पॉइंट इज कि जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो सब्जेक्ट्स बेटा, उनमें तो कॉम्प्रोमाइज मत ही होने देना। अगर उनमें कॉम्प्रोमाइज हो रहा है ना, तो हमारा एक कहते हैं ना कि जो मेन जो कहते हैं ना नींव है वो ही कमजोर पड़ जाएगी, फिर थोड़ा सा आगे मकान बनेगा वो थोड़ा सा कमजोर बनने का स्कोप रहता है। बट अपने को बिल्कुल भी कमजोरी नहीं बरतनी है इनमें से, या फिर जो भी आपके स्ट्रेंथ के चार से पांच सब्जेक्ट है, यहां पे मैंने चार लिखे हैं, इनमें आप रिप्लेसमेंट भी कर सकते हो आपकी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग। भाई साहब उनमें तो बेस्ट परफॉर्मेंस आपकी आनी चाहिए। ये चार से पांच दिन का जो आप एनालिसिस करने वाले हो, ठीक है। फिर आ जाओ आप ओएमआर शीट, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहां पर जब हम पढ़ते हैं एग्जाम में, जब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ये सवाल आता है गोला कैसे भरे, बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। तो इसका सिंपल सा तरीका है, this is a part of exam. हमें बिल्कुल भी फ्रस्ट्रेट नहीं होना, नंबर वन, चाहे वो आंसर शीट की ओएमआर हो या फिर अटेंडेंस शीट की ओएमआर हो, क्योंकि अटेंडेंस वाली तो आपको पता है एग्जाम के बीच में आएगी, तो वहां पर ये नहीं सोचना अरे यार ये क्या करवा रहे हैं इन्विजिलेटर्स मेरे से, भाई अपने को करना है, क्योंकि एग्जाम में तुमने ओएमआर तुम्हारी आंसर शीट में बड़ा शानदार परफॉर्म कर दिया, बट उधर गड़बड़ कर दी ना, तो बेटा वो सारा हमारा अटेम्प्ट भी पूरा कचरा हो जाएगा, जो हम चाहते नहीं है। समझ रहे हो बात को? तो ऐसे में ओएमआर शीट में पहली चीज जितनी रिक्वायरमेंट हो उतना ही लिखना है, उसके अलावा एक शब्द भी नहीं लिखना है, ध्यान रखना है, ठीक है। जो मांगा है सिर्फ उतना। कहीं डाउट हो इन्विजिलेटर को बुला लो कि सर मैडम कुछ इश्यू आ रहा है बताइए प्लीज। डाउट में बिल्कुल भी नहीं रहना है कि आज ही मुझे लग रहा है मैं कर दूं। काटापिटी में भी देखो आपको पता है वो एक बबल ही पूरा मामला बिगाड़ सकता है। इसके अलावा जो भी आपके एडमिट कार्ड के साथ में इंस्ट्रक्शंस आए उन इंस्ट्रक्शंस को प्रॉपरली पढ़ के जाना। पढ़ लो, मैं तो कहता हूं अभी पढ़ लो एक बार, जिससे कि तैयारी एकदम प्रॉपर हो। क्यों? क्योंकि हम तो हमारे हिसाब से एक वर्चुअल एग्जाम में तो कल से आज से ही बैठ रहे हैं, कल क्या आज से ही बैठ रहे हैं, तो उसकी अप्रोच को इन्हीं इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए टेस्ट दो। अच्छा, ओएमआर में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, आपको ऊपर तो मिलेंगे ब्लॉक, मान लो आपका कोई भी रोल नंबर है वो आपने फिल कर दिया, फिर उसके नीचे है बबल्स, तो बबल्स को पहले ये लिखोगे ना, फिर उसके बाद में आप काउंट करो, वन है तो वन वाले को फिल करो, ठीक है, ओके। फिर आपका टू है तो टू वाले को फिल करो, ठीक है। कहने का मतलब ऊपर लिखी हुई चीजों को हमें नीचे बबल में फिल करना है, बहुत इजी हो जाएगा। तो पहले ये लिखना है, पहले ये लिखो फिर बबल, बबल को फिल करने का अप्रोच, ये बबल मैंने थोड़े बड़े बना दिए, इसको अपने को फिल करना है सेंटर से आउटवर्ड निकलते हुए, जिसमें आप इजीली अप्रोच कर दोगे इस पूरे फिल करने में, ठीक है, राइट। इसके अलावा एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमें ओएमआर फिल करते टाइम पर क्या ध्यान रखना है, मतलब किस टाइम पे करना है। देखो आपके ऊपर डिपेंड करता है, हो सकता है कि एक पेज के क्वेश्चन अटेम्प्ट किए उसकी ओएमआर पहले भर दो, लास्ट के चक्कर में मत पड़ना, ये तो एकदम क्लियर है, क्योंकि लास्ट के चक्कर में अगर सोचो कि पांच से दस मिनट में भर दूंगा, क्योंकि पेपर तो ऐसा है पूरा तो होना नहीं है, कोई ना कोई क्वेश्चन उलझा देगा, पता पड़ा कि दस मिनट का मार्जिन लिया था, बचा हमारे पास पांच मिनट और ओएमआर पूरी ब्लैंक पड़ी है, तो भाई साहब भरने में आपके सात से दस मिनट निकल गए तो फिर मामला बिगड़ जाएगा। और फिर बाद में पता पड़ा कि क्वेश्चन छोड़ा हुआ है पर उसके अंदर भी हमने ऑप्शन टिक कर दिया, तो वो मामला फिर बिगड़ जाता है। फिर ये सिली मिस्टेक्स हमें बिल्कुल नहीं करनी है और इसी इन्हीं को अवॉइड करने के लिए आपको ये प्रैक्टिस कर लेनी है। वर्चुअल एग्जाम हॉल का माहौल बना लो अपने रूम में, ये है मेन मेन मुद्दा, ठीक है। अटेंडेंस वाली बात है तो सीधी बात है, गुस्सा नहीं करना है, गुस्सा नहीं करना है, कंट्रोल, ओके। गुस्सा का मतलब फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, वो भी पार्ट ऑफ एग्जाम है, हमें उसको प्रॉपरली फिल करना है, राइट। चलिए ठीक है, ये मोटी मोटी बातें मुझे बतानी थी आपको। आई होप आपको बहुत कुछ हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, ठीक है। इसी तरीके से फिर से मिलेंगे हम। Thank you, thank you very much.